मैं हूं सौरभ शर्मा और आप देख रहे हैं हमारा channel Haryana update daily news. देखिए, Rewari में होगा जबरदस्त मुकाबला, देखिए क्या स्थिति है। बिल्कुल सही सुना आपने, नामांकन की तारीखें आज समाप्त हो जाएगी लगभग, जहां से भी हमने जो भी हमें न्यूज़ मिली है, इन्फॉर्मेशन मिली है, उसके हिसाब से जिसने भी नामांकन करना था नामांकन कर दिया है। एक दो कुछ जगह रहा होगा वो बातें अलग है, लेकिन मोस्टली अगर हम बात करें तो नामांकन हो चुका है। अब मेन बात ये कि Rewari के अंदर, कोसली के अंदर, बावल के अंदर स्थिति क्या है। तो देखिए, इससे पहले तो Rewari की मैं बात करूँ, इससे पहले आपको एक और बात बता देता हूँ कि आप अगर आपको नहीं पता तो देखिए, महेंद्रगढ़ से जो रामविलास शर्मा है, जो पहले बीजेपी से चुनाव लड़ते थे, उनकी टिकट काट दी अब की बार। ये बड़ी बात थी क्योंकि महेंद्रगढ़ की सीट को होल्ड किया गया था और उम्मीद यही जताई जा रही थी कि जो रामविलास शर्मा उनकी टिकट कटेगी, और ऐसा ही हुआ, रामविलास शर्मा की टिकट कट गई। इसके बाद बात करते हैं Rewari की। तो देखिए, सबसे पहले मैं बात करता हूँ Rewari विधानसभा की। तो जो Rewari विधानसभा के अंदर, उसमें आपने पहले हमने आपको बता दिया था बीजेपी और कांग्रेस से तो स्थिति साफ हो ही चुकी थी। साथ में आम आदमी पार्टी से सतीश यादव ने जो नामांकन किया है, इसके साथ अब मैं आपको और बताता हूँ इसके बारे में। देखिए, आम आदमी जो प्रत्याशी हैं सतीश यादव, वह जो कवरिंग कैंडिडेट के तौर पर उनकी पत्नी उपमा यादव, बहुजन समाज पार्टी से प्रत्याशी सोमाणी विजय के अलावा प्रशांत व संजय शर्मा ने निर्दलीय, मतलब सोमाणी जो विजय सोमाणी उन्होंने बहुजन समाज पार्टी बसपा, साथ के इसके अलावा जो प्रशांत है, संजय शर्मा है, जो मतलब सन्नी यादव है, संजय शर्मा, इन्होंने निर्दलीय तौर के प्रत्याशी के तौर पर नामांकन किया है। कोसली विधानसभा क्षेत्र से आरओ एवं एसडीएम कोसली विजय कुमार यादव के समक्ष दो प्रत्याशियों आरती व मुकेश कुमार यादव ने निर्दलीय जो प्रत्याशी के रूप में नामांकन किया है। वहीं बावल विधानसभा में आरओ एवं एसडीए बावल उदय सिंह के समक्ष आम आदमी जो प्रत्याशी है जवाहर ने अपना नामांकन किया है। और आपको ये भी पता है कि बीजेपी से जो बनवारी लाल का टिकट काट दिया था बावल से, और कृष्ण कुमार को उनकी जगह टिकट मिला था। इसके बाद जिला निर्वाचन अधिकारी एवं डीसी अभिषेक मीणा ने बताया कि बुधवार तक जिला में बावल विधानसभा में दो, कोसली विधानसभा में चार व Rewari विधानसभा में बारह उम्मीदवार अपना नामांकन दाखिल कर चुके हैं। उम्मीदवारों द्वारा नामांकन पत्र गुरुवार बारह सितंबर दो हज़ार चौबीस तक भरे जा सकते हैं और शुक्रवार तेरह सितंबर को दो नामांकन पत्रों की समीक्षा करते हुए छंटनी की जाएगी, मतलब कल के दिन छंटनी होगी। सोमवार सोलह सितंबर तक नामांकन वापस लिए जा सकते हैं। बता दें कि उम्मीदवार अपने नामांकन पत्र संबंधित रिटर्निंग अधिकारियों के कार्यालय में प्रातः ग्यारह बजे से लेकर दोपहर तीन बजे तक जमा करवा सकते हैं। अब आप देख सकते हैं कि ये हाल है अभी से। और आपको बता देता हूँ कि उम्मीदवारों को अपनी जो आपराधिक पृष्ठभूमि की जानकारी सार्वजनिक करनी होगी। यह जानकारी प्रत्याशी को समाचार पत्रों व टीवी चैनल पर सार्वजनिक करने की आवश्यक है। आपराधिक पृष्ठभूमि वाले जो उम्मीदवार एवं ऐसे उम्मीदवार के संबंधित राजनीतिक दलों को चुनाव अभियान अवधि के दौरान तीन बार टेलीविजन चैनल और समाचार पत्रों के माध्यम से इसकी जानकारी प्रकाशित करनी होगी। यह विवरण उम्मीदवारों के चयन के 48 घंटे के भीतर प्रकाशित किए जाएं और संबंधित राजनीतिक दल को उम्मीदवार के चयन के बहत्तर घंटे में जो निर्वाचन आयोग के समक्ष निर्देशों का अनुपालन की रिपोर्ट। मतलब देखिए, ये आपको मैं मोटी मोटी बात बता देता हूँ, ये कुछ नहीं, ये बताया गया है कि जो आपराधिक अगर कोई भी किसी में जो जो कैंडिडेट खड़े और इनका कोई भी आपराधिक मामला है तो उसकी मतलब कहा गया है कि सार्वजनिक करना होगा। साथ ही जो भी इनकी प्रॉपर्टी वगैरह रहती है, जो भी मतलब जिनके मालिक रहते हैं, उन चीज़ों के बारे में भी इनको बताना पड़ता है। तो ये तो देखिए इनकी पर्सनल डिटेल्स है, ये तो अपने आप बता देंगे। लेकिन देखिए अब स्थिति क्या है, स्थिति ये है कि हर तरीके से चुनाव रोमांचक हो गया। पहले सिर्फ ये था कि बीजेपी और कांग्रेस के बीच जो है मतलब जोरदार टक्कर देखने को मिलेगी, लेकिन अब आम आदमी पार्टी से सतीश यादव खड़े हो चुके हैं, सन्नी यादव खड़े हो चुके हैं। देखिए जो प्रशांत सन्नी यादव है ये ये नहीं कि नए हैं, पिछली बार भी ये खड़े हुए थे और बीस हज़ार के आसपास इन्होंने वोट हासिल की थी। सतीश यादव जो कि खुद में एक बड़ा नाम है, प्लस में उनको आम आदमी पार्टी का सपोर्ट। इसके साथ ही बीजेपी से लक्ष्मण सिंह यादव जो कि पिछली बार कोसली से एमएलए भी रहे हैं और बीजेपी की तरफ से खड़े हुए हैं। और कांग्रेस से चिरंजीव राव जो कि एमएलए फ़िलहाल एमएलए ही हैं और उनको फिर से टिकट मिल गई है। तो मैं कह सकता हूँ कि रोमांचक हो गया मुकाबला बहुत ज़्यादा। देखते कौन बाजी मारेगा कौन नहीं, ये तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। Rewari की पल पल की अपडेट जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। धन्यवाद।